नमस्कार, मुझे डॉक्टर प्रद्यूत रंजन भीयां, कंसल्टेंट नियुरोलोजिस्ट आज यहामें डिस्कस करीबा फाइब्रो मायल्जिया भी सहरे फाइब्रो मायल्जिया हुच उटे लाटीन वार्ड रू अमरो डिराइब कराही ची इटा हुच उटे फाइब्रो मीन्स फाइब्र, मायो मीन्स मसल आओ एल्जिया मीन्स पेन और थाथ मसल्स फाइब्रो पेन कुँ आमें हुच फाइब्रो मायल्जिया भी कोही थाओ एई जु फाइब्रोमायल्जिया पेन जो हुए, साधामतो एटागुटे हुच्छ डिफ्यूज बोडी पेन हुए, बोडी रो सम्पूर्ण अंग्षरे साधामतो इपेन परिलख्षित हुए थाई, हातो, गोडो, मुंडो, बेको, पिठी, अंटा, जोंगो, सब अंग्षर पेन परिलख्षित हुए थाई, आमरो इजु फाइब्रोमायल्जिया हुच्छी एटागोटे हुच्छी डिफ्यूज टाइप ऑप पेन अर्था आमरो जो बोडी रो कोणो सी अंगो, कुट स्पेसिफिक जागार पेन नो हुए, एटागोटे डिफ्यूज पेन हुए, ब पेन प्लास्टिक पेन, आमरो इजु फाइब्रोमायल्ज जाओँ ची वान टाइप अप नीउरो प्लास्टिक पेन, और था आमरो जो पेन मेकानिजीम हुची, पेन मेकानिजीम रे इम्बलन्स जोगू साधान तो आमरो बोडी रे जो पेन रिसेप्टर सो छो थी, बाप पेन रो मेकानिजिम प्रोडूस पाई जोग केमिकाल्स होची तार इम्बालान्स जोगू साधान तो आमरो एई पेन होई थाई एई त्या साधान तो खाली पेन नुहें एा सांगरे आउ किछी समस्यामध्य रोगी को देखा जाई थाई जो था ठीक भाबने निदो न होबा एबंग इरिटेबूल बावेल सिंड्रोम और खाद्यो खाईला परे बारामबर ज़ाडा लागी भा खाद्यो होजम न होबा कॉंसेंट्राशन रो अभाव होबा इरिटेबूल होबा छोट-छोट कोथारे व्योस्तो होई पड़ी भा थका लागी भा इत्यादी मध्यो एई इरिटेबूल बावेल सिंड्रोम सांगरे आमरो एई जो फाइब्रो मायल्जिया देखा देई थाई फाइब्रो मायल्जिया जो रोगी होची तार कारण मध्यो जोद्या में जानीवा ताले अनेकांग सखेत्र देखा देई थाई कि किछी आमरो जो फाइब्रो मायल्जिया डिजीज जो पेसेंट को थाई तांकर छोटो समयरे किछी इमोसनाल भा फिजिकाल एब्यूज रो अन्यों किछी रोगमध्य थाई पादे हमपूर्ण सरीर व्यथा हुए बड़ी फेटीग बाद दुरबळ लागे ता सांग कु निद्रा नहभा इरिटेबूल बावेल सिंड्रोम परीमध्य समयरे देखा देखा देए थाई एई जो पेन हुए एटा कुटे हुची डिफ पेन कुण सी सरीर वर कुण सी गोटिय अंगरे वा गोटिय एरिया कु रेस्ट्रिक नहीं पुरा समग्य बड़ी को अटेक करी थाई एबं बेकोठारू पिठी पेटो हातो गोडो सबु अड़े हुची बथा परिलखीत हुए थाई याकु साधान तो आमें बड़े डिफ तुआ बेलोरे इची एमोसनाल वा फिजिकाल एब्यूज रो हिस्ट्री थाई साधान तो तांकु भविश्वत्रे फाइब्रमाइल जया हाँ बर समभावना थाई आमें देखुँ साधान तो इड़ा फिमेल जेंडर रे बेसी देखा जाई मेल अपे खिया फिमेल मानुक ठारे फाइब्रमाइल जया रोगों बेसी देखा देखा जाई जो मने साधान तो फिजिकली इनेक्टिब एबं अधर क्रोनिक डिजिज लाइक रिमाटोइड आर्थराइटिस, SLE, लिभर डिजिज बा किद्नी डिजिज इत्यादी रोगोरे पीडितो सेमान कु फाइब् फाइब्रमाइल जया रोगी साधान तो उड़े डिफ्यूज पेन, क्रोनिक पेन, सिंप्टोम्स नहीं की आसी थाई, साधान तो ए सुब लक्षणों थिले, जोने नियूरोलोजिस्ट बा रुमाटोलोजिस्टों कर परामर्शन नहीं परिवे, किछी परिख्या करा जाए अनेकां सो खेत्रोरे हिस्ट्रीरू आम्में साधान तो उड़े फाइब्रमाइल जया रोगी कु डाइग्नोज करी थाऊ, किछी सेकेंडारी कोजस लाइक, रिमाटोयड आर्थराइटीस, SLE, बाकुणसी लिभर डिस्फंक्शन, बाकोची अन्यों किछी समस्या जोई था अन्यों किछी अम्में ब्लड टेस्ट करी थाऊ, थाइरोड डिजीस को रूलाउट करी थाऊ, केल्सियम रोडेफिसेंसी इत्यादी मध्या मेरो रूलाउट करी थाऊ साधान तो आमरोई जो फाइबरोमायल जया जो रोगो ओछी ता पर मुख्यों चिकित साहला उड़े मेडिसीन ट्रिट्मेंट, साधान तो लोगविंकु आमें कोग्निटिव विहेवियर थेरापी और थाथ आम्माँ गोटे तांकरो रिलाक्सेसन एक्ससाइज, साइकोलो साधान तो इठी ब्यभार कोई थाओ, हाइबरोमायल जया रोगो इट साधान तो रोगी बहुत निजो कु डिप्रेस्ट फिल कोरी थाए, कैना बारंबार कॉन्सल्टेशन हला परे, बारंबार पेन किलोर नेला परे मोजे तार समस्या रो समाधन होई थाए, तेनु जो द थीक भावर निजोर काज्यो कु करी पारंथी नाहीं, तेनु देरी न करी रुमाटलोजेस्ट बार निउरोलोजेस्ट नंगर आपन परामर सन्यांतु